भारत से करीब साढ़े सात सौ करोड़ रुपए लेकर फरार हुए दिल्ली के रितिका और उसके पति Veerkaran Awasthi को भारत लाने का रास्ता साफ हो गया है। जी हां, London की वेस्टमिनिस्टर कोर्ट ने 15 दिसंबर को इस दंपत्ति को भारत प्रत्यर्पण की मंजूरी दे दी है। गृह मंत्रालय ने भी अब फ्रॉड दंपत्ति को भारत लाने के प्रयासों में तेजी कर दी है। आपको बता दें कि 2015 में दिल्ली के वसंत विहार में Veerkaran Awasthi और रितिका अवस्थी रहते थे। इस दंपत्ति ने यूपी, पंजाब, हरियाणा और दिल्ली के बैंकों से कई कंपनियों के नाम पर करीब साढ़े छह सौ करोड़ रुपए का लोन लिया था। ये लोन इनकी कंपनी की कीमत से कहीं ज्यादा था, जो बैंक अफसरों से साठगांठ के से हासिल कर लिया गया था। इसके बाद लोन चुकता नहीं किया गया और कंपनियां बंद कर कर ये लोग London भाग गए। इसके अलावा अवस्थी दंपति ने कई फ्रॉड कंपनियां दिखाकर यूपी समेत कई राज्यों के किसानों से धान भी खरीदा। उनका भी तीन करोड़ रुपए का पेमेंट नहीं दिया। ऐसे में यूपी के बुलंदशहर जिले में इसको लेकर मुकदमा भी दर्ज हुआ था। कुल मिलाकर इस दंपत्ति पर करीब साढ़े सात सौ करोड़ रुपए की हेराफेरी का आरोप है। साथ ही इस दंपत्ति पर 2015 में सिर्फ यूपी में ही तेरह मुकदमे दर्ज हुए थे। इसके अलावा अन्य कई राज्यों में भी एफआईआर दर्ज हुई थी। 2016 में यूपी सरकार के निर्देश पर केस की जांच मेरठ की आर्थिक अपराध एवं अनुसंधान शाखा को ट्रांसफर हुई। जांच में रितिका और Veerkaran Awasthi सहित पंद्रह लोग आरोपी बनाए गए थे। इसमें पांच लोग विदेशी हैं जो कतर के रहने वाले हैं। इस दौरान रितिका और Veerkaran Awasthi London भाग गए। ऐसे में रितिका और वीरकरण और विनोद सिरोही के खिलाफ चार्जशीट न्यायालय में पेश की जा चुकी है। ईओडब्ल्यू के मेरठ सेक्टर के एसपी स्वप्निल ममगई ने बताया कि इस केस की सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में चल रही थी। कोर्ट ने 2018 में ही वीरकरण दंपत्ति के भारत प्रत्यर्पण के आदेश दे दिए थे। जुलाई 2018 से London की वेस्टमिनिस्टर कोर्ट में प्रत्यर्पण पर सुनवाई चल रही थी।